हेलो मैं फ्रेंड्स आज जो मैं वीडियो बना रही हूं उसमें मैं different border के stitches बताऊंगी यह आप कहीं भी use कर सकते हैं border बनाने के लिए पहले आपने इस तरह से लाइने लगा लेनी है ताकि एक ही जैसा जो stitch है वो आए इस तरह जितना wider आप stitch बनाना चाते हैं उसी के हसाब से आप यह लाइने लगाने अब इसके अंदर से हमने यह लेना है यह देखें फिर द्वारा यहां से और इसे आपने ज्यादा tight नहीं करना झारे तरह करता है यह दो आर करता है झाल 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 अब हम नेक्स्ट शुरू करते हैं ये भी सेम उसी तरह से बनेगा लेकन इसमें डिफरेंट स्टाइल होगा झाल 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 प्याच कि झाल झाल एम झाल है ये नपकती सिच्ट के साथ जाएदेने तो ये एंगिदे नपकतोब आनाना री झाल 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 अब यह threaded running stitch बनाएंगे हम उसके लिए थोड़ा सा हमें यह इतने साइज का लेना होता है stitch झाला मैंनननननननननननननननननननन तो यह इसी तरह से हम सारा कम्प्रीट कर लेंगे, आप इन स्टीचीज को कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, यह बहुत खुबसुरत लगते हैं बाटर के तौर पे, जैसे यह एक साइट पे है, दूसरी साइट पे भी आप टर्न करके इसे यूज़ कर सकते हैं, इसी तरह से इसे डबल करके यूज़ कर सकते हैं, तो यह थे हमारे आज के स्टीचीज, होफुली आप लोगों को पसंद आए होगे, प्लीज इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड के साद शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब क प्रेंड बेर फेस्बूक पेच को लाइकरे, थांक यू